वो जो है जे बरनाधम तेली कुमहारा सुपच किरात कोल कलवारा तो कैसे मैं कौन सी जाती बची ताड़ना सब्द का अर्थ सिक्षा देना है तो इनको ताड़ों नी ब्रहमनों को अगर हमारे साथ अन्या नी होता भेदभाव नी होता हमारे हक कोई और नी खारा होता तो हम आरेक्षिन की जरूती नहीं थी तो कोई इस बात का बुरा मानता हो तो मान जाए हमारा कॉन सब्सकार करते हैं यहां कॉन सब्सक्रादरी से किरा देंगे लेकिन वह हमारे लोगों की समझ में तो आएगी बात हुआ हुआ है हादर निये डॉक्टर लाल रतनाकर जी ने जह समात किया था कि विमर्स की आव सकता है मैं वही उसी कड़ी से सुरू करना चाहता हूँ कि अध्यन की भी आव सकता है रिसर्च की भी आव सकता है और विमर्स की भी आव सकता है मैं यह महसूस करता हूँ मैं बहुत बारीकी से इस बात का अध्यन करता हूँ मैं देखता हू कि जिस तरह यहां OBC महासाभा के कारिकरम हो रहा है, OBC समाज के बारे में, सुद्र समाज के बारे में, बहुजन समाज के बारे में, दलित और आदिवासी समाज के बारे में, बाते की जा रही हैं, तो यहां खूब खूल के बोलेंगे, और ताली भी खूब बजाएंगे, समर अन्याय पूर्ण बातों पर भी अनर्गल बातों पर भी गलत बातों पर भी मौन साध लेंगे बोलेंगे नहीं ये हमारी सबसे बड़ी कमजोरी है मैं यह कहना चाहता हूं कि हमें हर जगे बोलना चाहिए हम कोई अन्याय की बात तो करनी रहे कोई बेइमानी की बात तो करनी रहे हम कोई जुड़ी बात तो कहनी रहे हम कोई फर्जी धरमसास्त के नाम पर तो अपनी बात तोब नी रहे ये जो सनातन और धराम और राष्ट के नाम पर फरजी बाते तो भी जाती हैं उनके विरोध करने के बजाए हम मौन धर लेते हैं क्योंकि हमें ऐसा लगता है कि इनका विरोध करने से हम द्राष्ट द्रोई ठहरा दिये जाएंगे हम धरम दरोई ठहरा दिये जाएंगे हम धरम सास्त्रों के विरोधी ठहरा दिये जाएंगे अब आजकल दो-तीन विमर्ष चल रहे हैं मीडिया में आपने देख रहा होगा राजनिती में और पूरे देश में कि एक तो जाती है जनगन्ना हो और एक रामचरीत मानसका भी चल रहा है और एक कोई महराज है जो फिरोड करता है धोके बाजी करता है लोगों को बहकाता है उस पर बड़ी चर्चा चल रही है पाखंडी है और थोड़े दिन बाद जेल में होगा ये गारंटी है इस बात की भी गारंटी क्योंकि इनका यही इतिहास रहा है तो उस विमर्स में मैं महसूस कर रहा हूँ और जो हमारी सबसे बड़ी कमजोरी है डाक्टर लक्षमन यादव जी हैं मंच पे मौजूद है उन्हें आप सब सुनते होंगे मैं भी बहुत उनकी वीडियो सुनता रहता हूँ यूट्यूब पे वो बहुत विस्तार से इस बारे में बताते रहते हैं कि हमारी समसे बड़ी कमजोरी जहां जहां कमजोरी है हम वहीं से सासित किये जा रहे हैं एक तो हम मीडिया में नहीं है मीडिया में जो ये चैनल आजकल छोट छोट चैनल पोर्टल शुरू हुए यूट्यूब चैनल शुरू हुए ये हमारा काम करने वन्न मुख मीडिया में तो हमें कोई जगे ही नहीं अब ही इस रामचरित मारस में चर्चा थी, कि ध्ição गवार, शुद्र, पुषरूणारी, ये सब तारण के अधिकारी ये सही है ये गलत है इसका संदर्व क्या है इसका क्या अर्थ क्या है तार्ना सब्द का चर्चा में कौन सामिल थे दो तिवारी बैटे थे एक तिरपाठी जी बैटे थे एक पांडे जी थे जहाजाब थे एक सुकला जी थे और चर्चा हो रही थी और पांचो छेओ इस बात पर सहमत थे नहीं जी दुलसिदास तो बहुत बड़े महापुरूज थे वो तो संत थे वो तो सनातन के प्रेरख थे उन्होंना तो बहुत सही लिखा है और ये तो ये तो ये लोग ही अर्थ नहीं समझ रहे जी इनकी समझ में नहीं आ रहा है तो मीडिया में हमारे लोग नहीं हैं और हैं भी तो महाँ जाके मौन हो जाते हैं बोलते नहीं हैं दूसरे निया एल्ले में जुडिशरी में हम सबसे जादा कब जो हो रहे हैं जुडिशरी में तब तक हम नहीं आपाएंगे जब तक इसमें जो हायर जुडिशरी है उसमें इसका कोलेजियों का सिस्टम चेंज नहीं होगा और उसमें आई-एस-ई-पी-एस की तरह आरक्षल नहीं दिया जायागा तब तक उसमें हम नहीं आपाएंगे तो एक तो हमें इन चीजों पर बोलना पड़ेगा कहना पड़ेगा मेरी एक बहुत ज्यादा वो किलिप चली थी एक उस दिन जो है मोदी जी ने कहा था कि पस्मांदा समाज को भी अलियनवर साथ कि कुछ वो आरक्षन या वो नहीं मिलना चाहिए आगा आना चाहिए जो हमा मैं अकेला OBC था कोई तलित नहीं था उसमें और पांच पंड़जी बैठे थे तो मैंने बहुत मजबूती से सवाल उठाया मैंने कहा हमें आरक्षन की जरूत क्यों पड़ी अगर हमारे साथ अन्याय नहीं होता भेदभाव नहीं होता हमारे हक कोई और नहीं खारा होता त हम्रेस्टी नहीं थी हमारे हक पंडे जी मिस्टा जी सुकला जी तिवारी जी और तिरपाठी जी खा रहे थे इसलिए हम्रेस्टी होताल है जिए हमारे सब्राधर किरा देंगे लेकिन वह हमारे लोगों की समझ में तो आयगी बात है तो मैं केवल ये निवेधन करके, क्योंकि बोला तो बहुत कुछ जा सकता है, बहुत कुछ कहा जा सकता है, बहुत बात कहने के लिए हैं भी, लेकिन मंच की गर्मा का ख्याल रखते हुए, समय सीमा का ख्याल रखते हुए, वरिष लोगों को बोलना है, बहुत लोगों को बो लुआ लुआ हमें सदक्पर भी बोलना है साधी विवा में भी बोलना है मौत में जाते हैं वहां भी बॉलना है कि अगर कर टाढ़ना सब्द का अर्थषख्षा देना है तो इनको मिर हमनों को दो Crisis जदा इना ताड़ो नी यह तो सीषे की तरह साफ है यह तो सबको पता है कि हम सब सुधर हैं हम सब सुधर हैं और मैं कहना नहीं चाहता तो मैंने जान पूझके वो बात नहीं कहें लेकिना आपने सवाल उठा दिया तो कल अखले स्यादावजी लखनाओं में बोल रहे थे अखले स्यादावजी एक किसी उसमें गए थे सामिलों ने धार्मिक कारिक्रम में वहां बीजेपी के लोगों ने जंडे दिखाए नारे लगाए अपमान किया तो उन्होंने इस पस् सुद्र हैं और जब इनका निशाना होता है सुद्र ये कहते अब तुलसी दास जी ने लिखा है जो बहुत ज्यादा बोली जारी चौपाई जो स्वामी परशाद मौरिया ने भी बोली है वो चंद्रसेखर जी नीजे में बोली है कि वो जो है जे बरनाधम तेली कुमारा स सुपच किरात कोल कल वारा तो कैसमें कौन सी जाती बची जब तेली और कुमार आगे तो सारे ओभी सी आगे यादों के लिए भी लिखा उसमें रामचरिति मानस में निसाद को जिसको कहते हैं कि जब रामचंद्र जी ने तो उड़ा इतना संबान दिया उन्हें कौली भर करता ह हमें आप सम्मान दे रहे हैं जब सबरी के पास जाते हैं तो सबरी से कहलवाया के कहीं भी धियाश्तूति करों तुम्हारी नीच जात में जड़मत भारिक मैं तो महामूर हुँं क्यूंकि नीच जाती में पैड़ा हूई अ अपात्रट तता कहायं ढोलकवार सुद्रपसुन आपि समंदर दना कहा है जे आरा बना 죄송 कहोह कह रहा है और कव्न कहई कौव थी that गव रसस्ते कह तो कह रहा तो डूबवे कह रहा है हुआ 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 है को झाल झाल